Hello Friend's, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपको अपने चैनल के लिए कीवर्ड कैसे सर्च करना है, कहां से सर्च करना है और कैसे उन keywords का यूज करके आप अपने वीडियोस को YouTube के सर्च रैंक में ला सकते हो। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा और अगर चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। देखिए फ्रेंड्स, कीवर्ड सर्च करना बहुत मुश्किल नहीं होता है, बहुत आसान होता है। देखिए फ्रेंड्स, क्या करना है आपको, आप जिस भी टॉपिक से रिलेटेड वीडियोस बना रहे हैं उस टॉपिक को YouTube के सर्च रिजल्ट में जाना है और वहां पे सर्च करना है। YouTube आपको बहुत सारे ऑप्शन देगा कि ये ये वीडियोस ट्रेंडिंग पे, जो ऊपर के पांच होते हैं वो काफी इंपॉर्टेंट होते हैं, वही मेन कीवर्ड होते हैं। अब देखिए, कीवर्ड दो तरीके से आपको सेट करना है, एक लॉन्ग एक शॉर्ट। पहले अपने वीडियोस के लिए लॉन्ग कीवर्ड सेट करिए। अब देखिए, आप जिस टॉपिक पे वीडियो बना रहे हैं उस टॉपिक को वहां पे लिखिए, वहां पे बहुत सारे ऑप्शन आएंगे। जो ऊपर के तीन ऑप्शन आएंगे, जो कीवर्ड पे तीन लिखे रहेंगे, उसको नोटपैड पे लिख लीजिए। उसके बाद आप शॉर्ट में लिखिए, अपने वीडियोस के टाइटल को शॉर्ट में लिखिए, वहां पे आपको तीन ऑप्शन मिल जाएंगे, उन तीनों ऑप्शन को कॉपी करके नोटपैड पे लिख लीजिए। उसके बाद आपको सिंपली क्या करना है, गूगल ओपन करना है। गूगल ओपन करते ही वहां पे आपको कीवर्ड टाइप करना है। जैसे आपने YouTube पे टाइप किया था वही कीवर्ड यहाँ पे टाइप करिए। यहाँ पे भी आपको बहुत सारे ऑप्शन दिखेंगे। अब देखिए क्या होता है, जो पहले तीन ऑप्शन आते हैं, जब आप सर्च करते हैं तो तीन साइटों के ऑप्शन आते हैं, तो वहां से कुछ देख लीजिए कि आपके वीडियो से रिलेटेड है या नहीं। नहीं तो आप स्क्रॉल करके नीचे आइए, नीचे जैसे ही आएंगे वहां पे आपको बहुत सारे ऑप्शन दिख जाएंगे, वहां सर्च रिजल्ट आता है। इसका मतलब क्या होता है, वहां पे जो नीचे आता है उस कीवर्ड से रिलेटेड बहुत सारे लोग वही कीवर्ड सर्च करते हैं। वो पूरी लिस्ट आती है कि कौन कौन सा कीवर्ड अभी लेटेस्ट में सर्च हुआ है। तो आप उन कीवर्ड को भी अपने नोटपैड पे कॉपी पेस्ट कर लीजिए। उसके बाद आपको क्या करना है, दोबारा से YouTube पे जाना है। अब आपको अपने वीडियोस के लिए कीवर्ड मिल गया है, अब आपको अपने टाइटल बनाना है। तो अब आप टाइटल क्या बनाएंगे, एक लॉन्ग कीवर्ड लिखिए अपने वीडियो से रिलेटेड, एंटर मारिए। जैसे आप एंटर मारेंगे, अब पहली दूसरी तीसरी वीडियोस में देखिए सबसे ज्यादा रैंकिंग की कौन सी वीडियोस है, आप उनके टाइटल को देखिए। अगर आपको वो टाइटल सही लग रहा है, काफी अपने वीडियो से रिलेटेड है, आप डायरेक्टली वहां से कॉपी पेस्ट करके अपने टाइटल में डाल लीजिए। बट ध्यान रखिएगा, उनका टाइटल और आपका टाइटल सेम है, बट वीडियोस अलग अलग हो सकती है। उन्होंने जो टाइटल यूज कर रखा है उन्होंने उससे रिलेटेड वीडियोस बना रखा है, बट वही टाइटल आप अपने वीडियोस के लिए यूज करें। क्या आप भी उसी टॉपिक से रिलेटेड वीडियोस बना रहे हैं? अगर बना रहे हैं तो वही टाइटल कॉपी पेस्ट करिए, बस आपको टाइटल वहां से उठाना है। बाकी कीवर्ड आपने जो नोटपैड में लिखे हैं उन कीवर्ड का यूज करिए अपने Description में, और अपने Description को अपने वीडियोस के रिगार्डिंग बनाइए और अच्छे से लिखिए Description को। Description थाउजेंड वर्ड का भी हो सकता है। तो Description को काफी लंबा लिखिए, जिससे जो भी कीवर्ड आपने वहां पे लिखा है वो YouTube के सर्च रिजल्ट में आए। अब उन्हीं keywords को अपने tag में भी यूज करें, पहले लॉन्ग tag फिर शॉर्ट tag. और ध्यान रखिएगा, आप अपने चैनल का नाम हर एक वीडियोस के Description में और tag में जरूर डालिएगा, जिससे क्या होता है कि कभी भी आप भी अपने चैनल को YouTube पे सर्च करने के लिए जाएंगे, अगर आपका चैनल कहीं पे नोटिफाई ही नहीं है तो नहीं दिखेगा। आपको अपने चैनल का नाम Description और Title में जरूर लिखना चाहिए हर एक वीडियोस के। अब देखिए फ्रेंड्स, आपको बहुत सारे keywords मिल गए जिसका यूज किया आपने Description में, बहुत सारे keywords मिल गए जिसका यूज किया आपने Title, बहुत सारे आपको keywords मिल गए जिसका यूज किया आपने tag में। तो सबसे पहले उनकी वीडियोस आएगी जिसपे बहुत सारे लाइक्स हैं या बहुत सारे व्यूज आए हुए हैं। देखिए फ्रेंड्स, अब क्या होगा, जो भी आपने कीवर्ड सेट कर रखा है, अब कोई व्यूअर्स आता है Youtube पे लिखता है, जो उसे टाइप करना है, जो कीवर्ड उसने लिखा, अगर आपके Title, Description और tag में मैच करता है, Youtube वहां पे सजेशन में लाता है। जिनका वॉचिंग टाइम ज्यादा होता है वो Youtube सबसे पहले सर्च रिजल्ट में डालता है। हो सकता है आपकी वीडियोस फर्स्ट में ना आए, सेकंड में ना आए, थर्ड में नहीं आए। अगर आपका Title बिल्कुल सुटेबल है, जो व्यूअर्स ने लिखा है वहां पे कीवर्ड लिखा है उससे रिलेटेड आपकी keywords हैं, तो Youtube आपकी वीडियोस को जरूर सजेशन में लाएगा, जिससे व्यूअर्स आपके चैनल पे आएंगे और वो आपके वीडियोस को वहां पे फाइंड आउट करके देख सकते। तो आपको अपने वीडियोस के लिए कीवर्ड सर्च करने के लिए थोड़ी बहुत मेहनत तो करनी पड़ेगी। जैसे मैंने बता दिया कि आप Youtube पे जाइए, आप वहां पे सर्च कर सकते हैं, Google पे जाइए, वहां पे सर्च कर सकते हैं। आपको बस ये देखना है कि जो कीवर्ड आप वहां पे यूज कर रहे हैं उसी से रिलेटेड आपकी वीडियोस होनी चाहिए, तब Youtube आपके वीडियोस को हो सकता है ट्रेंडिंग में आ जाए आपकी वीडियोस, या हो सकता है Youtube आपके वीडियोस को सजेशन में लाएगा। लेकिन Youtube का भी जो फंडा होता है वो keywords पे काम करता है। आपके चैनल पे tag या Description में अगर वो कीवर्ड मैच करता है तो Youtube आपके वीडियोस को सर्च रिजल्ट में जरूर ले आता है, जिससे आप अपने चैनल की ग्रोथ बढ़ा सकते हैं, साथ ही साथ अपने सब्सक्राइबर और अपने व्यूअर्स भी ले आएंगे। तो इस तरीके से आप अपने कीवर्ड सर्च कर सकते हैं। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा। अगर चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you friends.